नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जब हमने लहसुन की खेती करने वाले किसानों से उनकी विभिन्न समस्याओं के बारे में वोट मांगे तो उन्होंने अपना अमूल्य वोट दिया है, जिनमें से कुछ किसान भाइयों की जो समस्या है कि उनकी फसल में काफ़ी pilapan है, कुछ किसान भाइयों की फसल में thrips की समस्या है, कुछ किसान भाइयों के जो वोट आए हैं वो है कि उनकी फसल में ग्रीननेस नहीं है, यानी हरापन नहीं है, वो पत्तियाँ सफ़ेद सफ़ेद सी दिख रही हैं। तो इस प्रकार की सामना समस्याओं का सामना भी किसान भाइयों को करना पड़ रहा है, क्योंकि लहसुन का बाज़ार भाव अच्छा बना हुआ है और काफ़ी ज़्यादा खर्चा किसान भाइयों ने अभी तक अपनी फसल में किया है। तो अब उनकी काफ़ी उम्मीदें हैं इस फसल से और वो इसकी बहुत अच्छी तरीके से केयर भी कर रहे हैं, लेकिन उनको जो दवाइयों के रिज़ल्ट है वो बहुत ही कम मिल रहे हैं। किसान साथियों, दवाइयों का रिज़ल्ट बहुत कम इसलिए मिल रहा है कि इस वर्ष का जो मौसम है वो किसी भी फसल के लिए सूट नहीं कर रहा है। और जैसा कि आप जानते हैं कि लहसुन की फसल, अफीम की फसल और कुछ अन्य फसलें जो बहुत ही सेंसिटिव हैं, मौसम में थोड़ा सा भी उतार चढ़ाव होता है तो उनमें काफ़ी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ता है। क्योंकि किसान साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि लहसुन की फसल में इन समस्याओं से हम कैसे निजात पा सकते हैं, यानी कि लहसुन की फसल में pilapan है या उसमें हरापन नहीं है या thrips की समस्या है। तो जैसा कि किसान साथियों, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि लहसुन की फसल में pilapan होना कोई बड़ी बात नहीं है, अनेक कारण इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। जैसे आप यदि ओवर वाटरिंग करते हैं तो भी आपकी लहसुन की फसल में pilapan आ जाता है, या आपकी फसल में पानी की कमी होती है, नमी की कमी होती है तो भी आपकी फसल में pilapan दिखाई दे सकता है। किसी पोषक तत्व की कमी के कारण भी आपकी फसल में pilapan आ सकता है, या किसी रोग के कारण भी आपके लहसुन की पत्तियाँ हैं वो पीली दिख सकती हैं। इसके लिए बहुत सारे किसान भाई समय समय पर फंगिसाइड का स्प्रे भी कर रहे हैं, सभी प्रकार के पोषक तत्वों की पूर्ति भी की है। और सबसे बड़ा जो रोल है ना किसान साथियों, वो pilapan का है, वो मौसम। यदि मौसम सही रहता है ना तो ऑटोमेटिक ही आपकी फसल हरी होने लगती है। मौसम गड़बड़ है तो आप चाहे कितने भी स्प्रे करो, उसका रिजल्ट आपको सही से देखने को नहीं मिलता है। तो यदि आपकी लहसुन की फसल में pilepan की समस्या है तो आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं कि किस कारण से ये pilapan आ रहा है और कैसे इसकी समस्याओं का हम समाधान कर सकते हैं। आज का वीडियो उन किसान भाइयों के लिए है जिन किसान भाइयों की लहसुन में हरापन नहीं है, यानी ग्रीननेस नहीं है, पत्तियां सफ़ेद सफ़ेद सी दिख रही हैं। क्योंकि किसान साथियों, फसल इस अवस्था में है कि अब इसे भरपूर मात्रा में भोजन चाहिए, क्योंकि अभी तक आपने जितने भी खाद दिए हैं, जितने भी प्रकार के पोषक तत्व दे रहे हैं, जितना भी आपने खर्चा किया है, उसको सभी को आपकी लहसुन की फसल ने अपने तने में स्टोर किया है और अब ये डाइवर्ट होने लगा है आपके कंद की ओर, यानी आपकी लहसुन की गांठ की ओर। और इस समय पौधे को काफ़ी मात्रा में भोजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि इस ऊर्जा को उसे डाइवर्ट करना होता है कंद की ओर। क्योंकि पौधे में यदि क्लोरोफिल की कमी हो जाती है, यानी हरापन की कमी हो जाती है तो पौधा भोजन कम बना पाता होगा। यदि आप पाँचवीं तक भी पढ़े लिखे हैं तो आपको अच्छी तरह से पता होगा कि सभी प्रकार के पेड़ पौधे जो भी होते हैं, पानी की मौजूदगी यानी आपके मिट्टी में जब नमी रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस वो लेते हैं और सूर्य का प्रकाश जब मिलता है और क्लोरोफिल जब उनके अंदर होता है, तब वो अपना भोजन निर्माण करते हैं और इस प्रकार से उनका जीवन चक्र चलता है। तो यदि आपके पौधे में क्लोरोफिल की ही कमी हो जाए तो निश्चित रूप से वो सही तरीके से भोजन नहीं बना पाएगा। सही तरीके से भोजन नहीं मिलेगा तो पौधा कमज़ोर होगा कमज़ोर होगा तो वो अपनी ऊर्जा को डाइवर्ट नहीं कर पाएगा। इसलिए इस समय आपकी फसल में हरापन होना बहुत अच्छा ज़रूरी है, अन्यथा आपका जो फसल का उत्पादन है वो भी प्रभावित हो सकता है। हालांकि इस अवस्था में आकर हरापन थोड़ा कम हो जाता है, जैसे फसल परिपक्वता ही हो जाती है वैसे वैसे उस फसल की ग्रीननेस भी कम होती जाती है। जैसे आप देखते हो कि किसी भी फसल में जब पकने की अवस्था में आती है तो उसका कलर धीरे धीरे येलो की तरफ जाता है। लेकिन किसान साथियों, अत्यधिक मात्रा में यदि आपकी पत्तियां सफ़ेद होने लगी हैं या उसमें बिल्कुल भी हरापन नहीं रहा है, तब आपको इसको लेकर चिंतित होने की ज़रूरत है। क्योंकि हरापन को बढ़ाने वाला जो पोषक तत्व होते हैं उनके बारे में बात करें तो नाइट्रोजन होता है, सल्फर होता है, मैग्नीशियम होता है और एक होता है सल्फर सॉरी फेरस। तो आपने किसान साथियों अभी तक नाइट्रोजन की टॉप ड्रेसिंग कर दी होगी, अब आप कर भी नहीं सकते हैं। आपने सल्फर भी अपनी फसल को दिया है, मैग्नीशियम सल्फेट का भी आपने प्रयोग कर लिया है, और यदि नहीं प्रयोग किया तो आप स्प्रे या ड्रिप के माध्यम से भी दे सकते हैं सौ दिन की फसल की अवस्था तक। और यदि इन सब का प्रयोग आपने कर लिया फिर भी आपको इस प्रकार की समस्याएं देखने को मिल रही हैं कि आपके लहसुन की पत्तियों में हरापन नहीं है, वाइटनेस बना हुआ है, तो एक और पोषक तत्व होता है जो हरेपन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है और वो होता है फेरस। फेरस मतलब लौह तत्व, यानी कि साथियों आपके लहसुन की फसल हो या चाहे किसी भी प्रकार की फसल हो उसमें लौह तत्व की कमी हो जाती है। जैसा कि अब सभी को पता है कि लगभग सभी पेड़ पौधों को अपना पूर्ण स्वस्थ जीवन जीने के लिए अठारह प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो इन्हीं में एक लौह तत्व भी आता है, इसे आप आयरन कह सकते हैं और या फेरस भी कह सकते हैं। तो किसान साथियों, इस तत्व की पूर्ति भी यदि आप करते हैं तो भी आपकी फसल में ग्रीननेस बढ़ जाता है, क्योंकि यह क्लोरोफिल के निर्माण में बहुत मदद करता है और बहुत सस्ता भी है किसान साथियों। यदि आपने इसका प्रयोग कभी नहीं किया है या कर लिया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यदि कभी इसका प्रयोग नहीं किया अपनी पूरी फसल की अवधि के दौरान तो अब तो आपको उसे ज़मीन से देना नहीं है, सबसे पहली बात। और पहले इसको आपको प्रैक्टिकल करना है। बहुत सस्ता मिलता है किसान साथियों, पच्चीस रुपये में पाँच सौ ग्राम मिल जाएगा आपको, और प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। और आधा किलो यानी पाँच सौ ग्राम आपकी एकड़ के लिए पर्याप्त होता है। लेकिन मैं किसान साथियों आपसे कहना चाहूँगा, पहले आप इसका प्रैक्टिकल कीजिएगा और उसके बाद यदि आपको रिजल्ट मिले तो इसे आप पूरे खेत में स्प्रे कीजिएगा। इसका रिजल्ट भी किसान साथियों आपको 48 घंटे के अंदर देखने को मिल जाएगा। आप ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसको लेकर दो से चार क्यारियाँ में आप इसका स्प्रे कर दीजिए शाम के समय। इसके साथ आपको किसी प्रकार का ना तो कोई चिपको मिलाना है, ना कोई फंगिसाइड मिलाना है, ना कोई टॉनिक मिलाना है। सिंगल स्प्रे कीजिए, शाम के समय स्प्रे कीजिए और सीमित डोज लीजिए तो इसका स्प्रे कर दीजिए। अड़तालीस घंटों के बाद आप इसका रिजल्ट देखेंगे। यदि आपको ऐसा लगे कि हाँ इसके स्प्रे से फसल में हरापन आया है तो निश्चित रूप से आपकी फसल में लोह तत्व की कमी हो गई थी, जिसके कारण ये पूर्ति होने के बाद आपकी फसल में ग्रीननेस आ चुका है। तो ये प्रैक्टिकल कीजिए और उसके बाद आप अपनी फसल में फिर से हरापन यदि आपको दिखे तो आप पूरे खेत में इसका यूज़ कीजिए किसान साथियों। और ये जो हरापन रहेगा ये 10 से 15 दिन तक रहेगा और इस अवस्था तक आपकी फसल जो मैच्योरिटी की तरफ चली जाएगी तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किसान साथियों, इस प्रकार से आप एक प्रैक्टिकल करिए और उस प्रैक्टिकल के बाद ही आप उसे पूरे खेत में इस्तेमाल कीजिएगा। और अन्य जानकारी आप कृषि विक्रेताओं से या जो आपके कृषि वैज्ञानिक हैं उनसे संपर्क करके इसके बारे में ले सकते हैं, उसके बाद ही आप इसका प्रयोग कीजिएगा। तो किसान साथियों, इस प्रकार से आप अपनी फसल को 48 घंटों में हरी भरी बना सकते हैं। चिलेटेड फेरस भी मिलता है लेकिन वो काफ़ी महंगा मिलता है और इसके लिए मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि आप इसका फेरस सल्फेट का ही प्रयोग कर लीजिए और प्रैक्टिकल करके देख लीजिए। रिजल्ट मिले तो प्रयोग करना है, रिजल्ट नहीं मिले तो प्रयोग नहीं करना है, अनावश्यक खर्चे नहीं बढ़ाना है। तो किसान साथियों, उम्मीद करता हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अन्य दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आपने इसका प्रयोग किया है, आपको रिज़ल्ट मिला है तो comment करके वापस आकर ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए किसान साथियों ख्याल रखिएगा आप अपने अपने परिवार का, अपने फसलों का, अपने पशुधन का और अपनी फसलों का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।